हेलो दोस्तों स्वागत आपका एक और नए ग्लास में आपको कॉडिरेटिक फॉर्म बताई थी पूरा सुलूशन बताई कैसे कॉडरेटिक फॉर्म होती है उसे अगर कोई मैट्रिक दे रखियो तो हम कैसे उसे एक्क्वेशन में कनवर्ट करते हैं या कोई एक्क्वेशन द है तो कल हमने आपको फॉर्मिला बताय थे क्या होता है एक रॉच वान गैं सक्वेशन अपितक दो जो ऑल्फ़ेशन होती जैसे एक वन तुष्छन एक्क्वेशन दू घूड रख लेतें तो आजाएगा प्लस टू एक्वन टू एक्स्वेशन टू प्लस कट टू-ए एक् x1 and x3, फिर 2, x2,3, x2 & x3, हमने यह आपको 3 x 3 के लिए formula बताया ता जो होती है, matrix हमारी 3 x 3 की जोती थी, तो यहाँ पर देखिए A11 की value हमारी कितनी रही, 3 तो हमने लिख रही है 3 और x1 का square ऐसे ही रिखा रहा, x22 की value हमारी 3 थी, x33 की value हमारी 5 थी, अब x12 की value हमाई देखे एक first row and second column की value 1 थी हमारी तो फॉर्मुले में हमारे 2x1 and x2 आता ही है तो 2x1 and x2 ऐसे रिकार और 1 से कोई भी effect नहीं पड़ा और यहाँ पर देखे एक्स 13 की value हमारी क्या थी हमारे फॉर्मुले में होता है प्लस का 2x1 and x3 तो यहाँ पर माइनस का रिशान लगी है वैसे यह ठीक है तो क्या करना हमें थ्री क्रोस दीक है यह एक दे रहा है पहले हमनों डाइगनल में जी स्क्वार्ट से एक 11 and x1 का स्क्वार 822 x2 का स्क्वार वैसे हम लोग फॉर्मुला लिखा फिर इसके बाद फॉर्मुले के जो हमें उसी के सब्सक्राइब करते हैं इसी को हम इसी फॉर्मले से कंपेर करते हैं kai a11 की गया है यहां पर तो मैंने व के से क्या वाइर गाय। 2 लिखाए 2 तो ऐसी रहेगा X1 X2 भी ऐसी रहेगा यहां पर 2 एक्स्ट्रा चल ला है ठीक है तो 2 A12 की वैलू क्या हो जाएगी 2 एन अगला है हमारे A13 यह रहा A13 2 A2 X1 X3 तो ऐसी लिखा रहेगा यहां पर माइनस 1 एक्स्ट्रा चल लागी तो क्या माइनस व्लाइख चल ला तो A13 की वैलू हमारे जिखा जाएगी माइनस यह अगले अगला हमारा है X2 X3 तो 2 X2 X3 हमारा फॉर्मिले वाला इसमें भी माइनस माने चल ला तो a23 की वैलू जिखाएगी ही और हमने आपको बतायाता आफ ए ह regen ए 3 वन के बरावर होता हूँ सबस्क्राइब इसमें पूर ने उसी के समय को पृण न कि पहले मैको नहीं यह तरीक om पिद्ध नों से मैं तो उमीद करतें इतना तो आपको समझ में आ गया अगला टॉपिक है के अगला टॉपिक हमारा सलीशन और सिस्टम और लिदियर निशन ने क्या सकते अगला वर्किंग रूल पूरा जिनके लिए पेपर डिस्क्रप्टिव है उनके लिए सवाल इंपॉर्टेंट कि जो हमने सवाल दिया है हमारे 15 और 15 और 17 या 16 में कोशन आया हो तो यह वाला कोशन हमारा इंपॉर्टेंट है लेकिन तरीका यही लगेगा कोई भी नंबर दो कोई भी डिस्करप्टिव हो यह समझ लें तो इसमें हमारे टीन टाइप के रूल लगते हैं रैंक एक को लाने चाहिए रैंक बी की और इक को लाएंगे नंबर वेरिविल क्या है यह मैं आपको इस कोशन में पहले आप समझ सब्सक्राइब के लिखा क्या है यह जब हमारे तीनों एक का रोजाएंग तो सिस्टम ऑफ एक्वेशन जो होगा वह आर कंसिस्टेंट आएगा और इसके जो सुलीशन आएंगे वह यूनिक सुलीशन आएगा क्या जब हमारे रैंक ए रैंक भी बराबर होंगे बट नंबर सिस्टम ऑफ एक्वेशन आज तब हमारी कंसिस्टेंट होगी बट इस सलीशन आएगा इंफाइनाइट आएगा यह यूनिक इंफाइनाइट वह हम बताएंगे आपको सवाल में कैसे आएंगे ठीक हैं थर्ड रूल हमारे तो रैंक ए एंड रैंक भी नॉट इक्वल टू जब रैंक ए और बी जब इक्वल नहीं आएंगे तो तो सिस्टम ऑफ इंकंसिस्टेंट आएगा हमारा एंड सॉलूशन अजब सिस्टम इंकंसिस्टेंट तो सुलूशन कोई होगा इसलिए नो सॉलूशन आएगा अब यह रहा आपका कोश्वेशन हम आपको बताते हैं को अच्छ यहां पर नबटिक्स में करेंगे क्या से करेंगे हमने वाली में मैट्रेक्स आ हुआ है यह चो नमड़ों समझी क्या होता है लमड़ों मतलब एकस य यहां पे आपको कितने एकंच अटकर नंबर यह अच आ इस तो हमारी नमढ़ और वरिवल का हुजएगar थि। Three He w he हमारे 4 हो जाएंगे तो आपर समझ के अध्य होते जो हमें यहां यहां पर 3 था कभी-कभी आपको equation में 2 देगा या कभी-कभी आपको 4 भी देगा तो number of variable हमारे क्या होगा 3 चलिए एक चीज़ समझ जाए अब rank A का मतलब क्या है rank A निकालने के लिए हमें तो matrix चाहिए होगी multiply में कुछ नहीं चला तो 1 है वाई के में भी 1 एड़ भी 1 पहली जो equation होगी उस वह पहली रो है जो second equation वह हमारी second row हो जाएगी और जो थर्ड equation होगी वह हमारी third row हो जाएगी तो देखिए फस्ट equation हमारी टी एकस वाई जैड तो हमने लिख लिए इसके वर्येविल वन ही चला तो हमने वल लिख दिया अब देखिए second equation में क्या देखिए पहले हमारा वाई के साथ माइनस वन चला तो माइनस वन एंड जैड के साथ वन चला तो वन और यहीं एकस के साथ यहां पर देखिए third room है हमारी अटरो में बनेगी उसमें एकस के साथ mm लिख लिए हैं आद वाई के साथ 또 लिख लिया ये साथ मैनस वन चला तो मैनस वन लिख के साथ मैटिक्स टिक के number of variable हो गाहा एंट्रिक्स ए वना ली इस जी से लोग रेंक निकालेंगे बट अब रेंक B क्या है वह भी आपको पताते हैं रेंक B का मतलब हमें एक मैट्रिक्स और चाहिए होगा और आप वह काहसे रेंक यह रहेगी यह जो रेंक यह वह हम इसके पहले लिखेंगे क्या है one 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 and one and minus one one two one minus one यह हमारी क्या हो गई यह भी metric complete नहीं हो यह हमारी rank A हो गई यह number of array भी लोगे अब metric जो B बनेगी वह पहले तो सब्सक्राइब लगाएंगे तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा थोड़ा बाकी हमने करा के देखे पहले नुम्बर वैरियेबिल कामने नम्बर वैरियेबिल क्या बता है जो वैरियेबिल जितने दो होगे तो दो जाएंगे नम्बर वैरियेबिल तो यहां पर थी लिख दिया अब रैंक एक रहें के पहले उससे वैसा ही लिख दिया फिर जो में एक पूजिशन के एक्वल में जो नमबर चल ले थे है कुछ भी चल सकते हैं यानि जीरो भी चल सकते हैं तो कुछ भी नम्बर चले तो हमने यहां पर लिख दिया तो यह हमारी रैंक भी हो गई तो उमीद करते हैं और रेंख भी दोन फाइंड कर लेंगे कैसे इसमें पुराना इंटर वाल में लगेगा जो हम लोग लगाते गया तो आप रो में लगाई यह प्लाई करा है तो इक रेंग जो भी दिर्की वो हम्ने लिखी फिर हमने इसमें एक साथ दो आपड़ाई करें कौन से पहले एक ने टू से मल्टिप्लाई करी थीक है फिर हमने इस टेवाइट कर दिया तो देखिए क्या मिला कर दिया तो इसे नोट हो जाएगा यहाँ पर देखें क्या एफेक्ट हो रहे है यहाँ पर माइनस का बन होगा मींस के लिए है पहली हमने सेकंड बेल लगाया किस ने करी माइनस के वन से यहाँ पर मैनस के वन हो गया मैनस 1 मैनस 1-6 तो मैनस 1-1-1-0 हो गया मैनस 1 & 2 हमारा 2 हो गया और मैनस 1-1-0 हो गया ठीक है मैंश को cgsin 16-4, अब फिर क्या करा हमने थर्ड एक लिए x2 से multiply करी जैसे लिखा हूआ यहां भी हमने लिखना है तब मैंशपी ड़्धकी बहुए सब resemble valid और बभी कमिो जीरो माइनद्थ के टू हो गया मानद्थ ए ONE तो उन्वाइट करेंगे जब यहां पर कोई फैक्टिन पड़ेंगे यहां पर हमारा मैस का फॉर आउंट्य। करेंगे माइस के बन पर माइस में मैंस में से लिए तो देखिया अब अब आपरेशन अब तक रो उप्रेशन नहीं नहीं बन जाती और जहां पर जैसे नहीं बन पाइंग वहांगी पर देखिए यह अपर यहाँ आप जिरू और तो हमने क्या करा र तो हमने यहां फर्रक नहीं पड़ा यहां पर नहीं हमारा नाइन बचा अब देखें इस से जाद हम इसमें नहीं बना सकते लिए हम आपको चेक भी करके दिखाते हैं अगर हम इसको जीरो बनाने चाहेंगे तो इसमें हम 3 से multiply करनी पड़ेगे करनी पड़ेंग और जो 3 से multiply करें तो हमें यह तो जिरो बन जाएगा लेकिन यह यहां पर 3 3 0 एंड करें तो हमारे बन जाएंग तो इससे जाध हम इसमें 0 नहीं बना सकते तो आप देखें क्या करेंगे हुआ है हुआ है आधे पूरी रैंक जो थी हमारी इतनी फी तो रैंक E के लिए देखिए है जो यह आपको दिख लाए अ कि इसमें कितनी साए एक बेस्ट जीरो नहीं है तो रैंक हमारी हो जाएगी अजय है क्षरी क्यों कि मैट्रिक से मैटिक साओ कोई भी रो हमारी nut कि किसे हो गए धरी तरी कि अब चry Buff run के लिए कि लिए रैंक बी के लिए जो हम लोग पूरी मैट्रिक्स को देखेंगे इसमें भी कोई भी हमाई रूल जीरो नहीं है तो रैंक भी क्या हो जाएगी अब देखें हम ऐसे लिख देंगे इफ रैंक ए बरावर रैंक भी और इक्वल टू नंबर आउप वैरियेविल हाँ हाँ है पुआ है कि हमारे क्या होगा अपसे यहाँ पर जए हम फिर सेंट यही लाइन अंहीं यहां लख देंगे इसे ऊङना ने जीक्दप यह पूरी लाइन आप यहां तक लिंघन niला कंसेस्टेन है वर युनिक सिलेशं अब कंसिस्टेन तो समझ में आगे यह भी सिस्टम का अब यूनिक स्लिशन क्या यह पूरी लाइन अप एंट इज़ेश्ट यहाँ पर नोट कर दीजिएगा ठीक है अब देखिए हम लोग पता देखिए हम आपको पता यूनिक स्लिशन का क्या मतलब है हमें यह मैटिक दे रखी है ठीक है तो हम लोग क्या करें लिखिए एकस यसर में लोग एकस यसरे न के से करेंगे यह फ़र्स रोह हमारी चल लागा यह पहले हम यहां पर मैटिक लिएते हैं 1 1 1 0 1 0 and 0 0 3 6 2 9 यह हम किसलिए कर रहा है हमें unique solution मतलब solution चाहिए x y z की value चाहिए हमें तो हम first row हमारी क्या यहां पर 6 रिखा हुआ है first row में हमारे कोई भी element 0 नहीं है तो हम लोग क्या रिखेंगे x plus y plus z equal to 6 जो क्या हमारी equation थी ठीक है and second row में देखिए दो numbers इसमें element 0 है तो x 0 हो गया y आ रहा है z भी 0 चला है तो हम यह क्या रिखेंगे 2 इसे वराए equation first इसे वराए second और third row में देखिए starting की number में x भी 0 चला है y भी 0 चला है z 3z वरावर हमारा क्या जागा 9 यह हमारी होगा equation third अब क्या करेंगे हमें x,y,z की value चाहिए 2 की value में direct मिल गई 2 और 3 की value वह सरी y की value हमें direct मिल गई 2 आ रही है z की value भी 3 आ रही है अब हमें x की value चाहिए तो यह value इसमें रख दीजिए x प्लस y की value 2 z की value 3 & 6 तो x 5 sorry x plus 5 equal to 6 यानि x वरावर क्या जाएगी 1 तो क्या कर आपने इस सवाल में देखिए हमें तीन आपको तीन rules बता आयते पहले वह आप पढ़ दीजिए आप आपको बता जोगे फिर हमें कि एक question यह हमारा question आया हुआ है अब यह प्यारी उनिवस्ती में जिसके पर डिस्क्रेप्टिव है उनके लिए method डीटेल से लिए लगा आपको तरीके से लगाना आगे दो टाइप कोशन वह मिसी से आपको संद्धिया देंगे पहले नंबर वैरेविल लिंक आले क्या होते एक सब्सक्राइब है नमबर औ मैटिक्स बी को solve करा वही पुराना इंटरवाला method लगाया अपलाई करा operation सारे रो में operation अपलाई करें फिर हमने इस जो मैटिक्स निकल के आई थी रैंक B के लिए क्या करा जो हमें a matrix थी उसके जितने element थे उससे रैंक निका ली एंड रैंक B के लिए पूरी matrix को देखा रैंक दी दोने की जब रैंक एकक ला गे नमबर वैरेविल तीनों हीको ला रहे तो हमने फास्ट वाला रूर पूरा लिग दिया ठीक है उसके बाद क यहां पर आपका कुशंट यह complete हो गया अब सेकेंड हमारी डूल देखे क्या है rank A और B बरावर आने चाहिए पर number of variable बरावर नहीं आने चाहिए तो देखिए इसी कोशन में हम आपको बताते थोड़ा सब चेंज करेंगे rank A और B बरावर आने के लिए हमें ये rank solve करने के बड़ेगी ये ऐसा ही रखेंगे ठीक है number of variable बरावर नहीं आने चाहिए मालेज़े इसमें कोई variable X से आमने लिख दिया जैसे X प्लस Y अगर कोई equation आपको X प्लस Y में रखेंगे इकल टू दे दिया एक्स प्लस Y इकल टू तू दे दिया एक्स प्लस Y इकल टू ठीक है अब इससे आप number of variable निकाल लिए तो number of variable हमारे कितने आएंगे तो number of variable यहां पर हमारे टू आजाएंगे यह कोईशन हम यह नहीं कह रहे है इससे जरूरी नहीं यह आएगा यह हमने लिख दिया कि आपको समझाने के लिए लेकिन इसमें number of variable टू है लेकिन आप इसमें जो rank निकले कि हमें नहीं पता क्या नि आपको यहां लिख दिया है जैडिकल टू 3 प्लस एकॉल टू 4 प्लस जैडिकल टू 5 यह देखिन नमबर आप यहां पर 3 है बड़ इसकी रेंक क्या पतार नहीं इक्वाल आई लेकिन जैसे हम इसी समद्सक्राइब लिए नमबर आप यहां नम्बर आप बढ़े होगा यहा यहां पर हमने 0 लिख दिया और यहां पर भी 0 लिख दिया यह सब आपको समझा रहा है क्या number of variable हमारे 3 है और जब कोई भी equation आपको दे रख्योंगी तो इसमें जो rank आएगी वह हमारी equal तो आएगी but number of variable से चोटी आएगी जैसे अब इसकी rank find करें यहां पर एक रो हमारी 0 हो रही है तो इसकी rank क्या हो जाएगी 2 यहां पर क्या rank A A equal to rank B but not equal but number of variable वह बड़ा हमारे rank A और B से तो क्या number of variable तो यह formula हमारा अप्लाई हो जाएगा इसमें तो देखिए यह formula हमने apply कर दिया कैसे करा number of variable यहां पर 3 थे आपको समझाने के लिए हमने इसमें थोड़ा से चेंज किया क्या किया देखिए यहां पर हमने 0 रो कर दी लास्त वाली तो इसकी rank A की हमारी 2 निकल गया यह rank B वी हमारी 2 निकल गया अब इसमें जो क्या infinite solution का क्या मतलब है अब आपको बता दें infinite solution का क्या मतलब है इसमें जो solution आएगा वह infinite आएगा कैसे आएगा वह देखिए देखिए यहां पर आप compare करके देखिए एक्स प्लस Y प्लस Z इक्वल टू 6 आ रहा है एक्वेशन नमबर फर्स्ट ठीक है एंड वाई इक्वल टू क्या आ रहा है तू अब इससे जादे एक्वेशन तो इसमें बनेगे कि इसमें लास्त रों हमारी जीरो चले यह सेकेंड टाइप का कोशिन है ध्यान से समझिएग तो क्या एक्स प्लस Y जैडिकॉल टू टू है अब इसमें वाई की वैल्यू रखे तब ही हमें वैल्यू नहीं मिलेंगी तो हम इसमें क्या करते इस टाइप के जब कभी भी आपको पूश्चन दिया तो आपको लेट करना पड़ेगा कोई वी एक चीजा से हमने एक्स वरा क्यों निकलेगा वो फाइनाइट नहीं होगा अब के यहां पर क्या है वेर के इकल टू वन प्लस माइनस वन प्लस माइनस टू एंड तक जाएगा इसी का मतलब होता है इन्फानाइट सुलिशन के में पता ही नहीं यह सुलिशन जा कहां तक रहा है तो क्या देखिए हमने य की वैलू 2 and Z इकल टू 6 अब इसे स्वाल यह जाएग है के प्लस Z इक्वाल टू 6-2 तो देखिए जाड कि जो वैलू हमारी ऐएगी आएगी 4-क के जाड की वैलू मिल गई और एक्स की वैलू पता है य की वैलू तो हम लोग क्या रिखेंगे देखिए एस इस इसकोल and y equal to 2 and z equal to 4 minus k where k equal to plus minus 1 plus minus 2 and plus minus 3 कुछ भी हो सकता है and तर ठीक है क्या था second type की question में हमने आपको बता है first type को तो समझाएज़े second में क्या number of variable हमारा 3 है number of variable बड़ा होगा rank a and rank b से number of variable हम 3 है और जब हम किसी भी आपको जी question देगा उसमें जब आपको पूरा rule लिख लिएगा आप जब आपको यह रैंक और रैंक भी की कैसी आई तो आई और नमबर बड़ा हमारा 3 आया तो हमने फॉर्मुला लिख दिया और सेम यही आप पूरा रूल लिख लिख लिएगा आप जब आपको यह रैंक और रैंक भी फाइंड हो जा तो आप क्या लिखेंगे इफ रैंक के इकॉल टू रैंक भी एंड गटरें लंबर अफ बैरेविल देंगा देन्थन अफ एक्वेशन आप कंसिस्टेंट एंड है इन्फाइन स्लूशन और इन्फाइन सलुशन कैसा है जब उन्हें इसकी ट्रीक्वेशन बनाई तो इक दो इक विली तो अमने क्या करा एक बनाने करने की एक चीज़़ लेट करनी पड़ें वरना में वेल्यों नहीं ठीक है फिसके आपने k लेट करा तो हमें x औ y की value मिल गई तो हमने value equation 1 में put करी और z की value निकाल दी तो z की value जो हमें आई फिर हमें निकाल दी इस x वरावर k, y वरावर 2, and z वरावर k minus, sorry, 4 minus k, ठीक है, where k is the plus minus 1, 2, n तक जाएगे infinite solution, ठीक है, तो उमीद करते हैं, second type को question भी आ हमारे क्या कह रहा है, if rank a and b not equal, then the system are inconsistent and no solution, क्या मतलब हुआ, इसमें जब कोई भी हमें metric ते रखी, उसकी rank a और b भी परावर नहीं आएगी, जैसे देखिए, कोई भी equation हो, third rule में हमें number of variable से मतलब ही नहीं है, चाहें तो निकाल भी दीजेगो कोई बड़ी, कुछ नहीं है, अब देखिए हमें, क्या दरना है, rank को a और b equal नहीं ला रही है, मालीजे हमें कोई equation दे रखी, जिसकी हमने solution डारेक्ट लिख रहा है, number of variable कुछ भी हो सकता है, number of variable, मालीजे 3D निकल के आया, ठीक है, और जब हम इसकी rank find करेंगे, a हमने कुछ matrix माल दी, कोई matrix हमने b माल दी, b क्या होगे, पहले हम a की matrix लिखेंगे, फिर जो number equal में दे रहे हम लिख दिया है, फिर क्या करा हमने, फिर जब हम b की rank निकाएंगे, तो कुछ इस type के लिखेंगे हमें मिलेगे, 1, 2, sorry, 1, 2, 3, 0, 5, 6, 3, 2, ठीक है, यहाँ पर 6 लिखा होगा, and 3, 2, 1, and 0, sorry, 0, 0, and 0, यहाँ पर हमें कोई number दे रखा होगा, 3, यह अपकी हो गई B, हमने, कोई matrix इन्होंने कोई भी question दे रहे हो, जिनके लिए descriptive है, उनके लिए भी method यह लगे, जिनके MCQ है, उनके लिए भी method द्यान से समझे, कोई हमें 3 equation दे रखे थे, हमने उसे A, B मान के पूरा solve करके, हमने समझी है, हमारा जो answer है, वो यह निकल क्या आया, क्या है इसमें, अब देखिए, इसकी rank निकालिए, rank जब हम इसकी A की निकालिएंग, तो देखिए क्या आईगी, rank A देखिए, 2 आ रहे है, क्योंकि last virus 0 है, तो इसकी rank क्या हो जाएगी, 2, ठीक है, और second, अब देखिए, rank B निकालिए, rank B, rank B निकालिए, अब पूरे को देखिए, और rank B देखिए, A 0 है, लेकिन B 0 नहीं है, क्योंकि B में में last element है, तो rank B की हमाई 3 निकाल गया है, क्या करा हमें कोई भी नंबर जो आपको equation देखिए, उसमें यह बाप solve करेंग, तो rank A हमारी देखिए, 2i, एर rank B हमारी कितनी 3 निकालिए, तो इसका मतब क्या rank A और B एक्वल नहीं है, तो क्योंकि लिखेंगे, हम rank A not equal to rank B, तो यह आगया, अब इसके लिए हम third वाले rank अप्लाई कर देंगे, rank A यहां से आप दिखेंग, जब इससे solve करने हैं, उसके इसका मतलब ही inconsistent have no solution, अब इसका आप solution निकालिए, नहीं निकलेगा, अब जब कभी भी rank A and B not equal आज़े तो आपको solution नहीं निकालना, तो आप सीधे इतना लिखिएगा, जैसे rank A and B not equal आगे तो आप लिखिएगा, if rank A not equal to rank B, then the system of equation are inconsistent and have no solution, ठीक है, तो मैं गरते हैं, आपको तीनो डाइप के question समझ में आ गए होंगे, पहला क्या था, हमें equation दे रखी थी, उसके हमने पहले number of variable निकाले, फिर A and B matrix बनाई, फिर B को हमने solve करा, क्यों solve करा, rank A and rank B चाहिए थी, rank A and B निकाली, फिर जो अगर rank A, B and number of variable equal आएंगे, तो हमारा system है, जो equation होगी, वो consistent होगी, यूनिक solution देगी, जैसे X or Y की value निकालेगी, and अगर हमारी rank A, rank B equal है, बट number of variable बड़ा है, तो हमारी system of equation होगी, वो consistent होगी, and infinite solution, infinite solution मतलब आपको 2 equation देगी, और आपको एक, एक जो number सो हो, अपने पास से ही मानना हो, जैसे K, आपने K मानना है, कुछ भी मान दीजे, आप S मा जानी हो, where, जो भी number आप माने, वो, M तक जाएगा, मतलब निकाल दीजेगा, तो जब हम लोग इसे find, solve करेंगी, तो rank A, rank B, हमारी equal नहीं आएगी, जैसे कि हमने, आपको इस matrix में बताया है, तो फिर हम क्या लिखेंगी, rank A and rank B not equal to, then the solution of system are inconsistent and have a no solution, तो उमीद करते हैं, जितना भी हमने आपको question समझाए होंगे, आपको समझ में आगा होंगे, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, अगली वीडियो में, जो कल का class हमारा होगा, इसी से रिलेटरिम आपको MCQ solve कराएंगे, बाकि आज के लिए इतना ही मिलते हैं, अगल ओंगी उपको समझा कर दो एपको कर आपको समझाए